नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। आज का सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या Congress के हाथ से एक और राज्य निकलने वाला है? क्या हिमाचल की सरकार गिरने वाली है? क्या हिमाचल Congress में बड़ी फूट होने वाली है? और ये सवाल इसलिए क्योंकि सुक्खू सरकार पर खतरा अभी टला नहीं है, बल्कि खतरा बढ़ता जा रहा है। राहुल गांधी अपने सीक्रेट विदेश दौरे से वापस भारत लौट चुके हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे ने इस मसले पर राहुल गांधी से बातचीत की है, पर क्या राहुल गांधी सरकार बचाने में कामयाब होंगे? क्योंकि ना ही राहुल गांधी के हिमाचल जाने की खबर है, ना ही राहुल गांधी के किसी विधायकों से मुलाकात की खबर है। आलाकमान हिमाचल को लेकर इनएक्टिव मोड में नजर आ रहा है और उसका खामियाजा ये हो सकता है कि विधायक टूट जाए और कुछ बड़ा खेल हिमाचल में हो जाए। तो आखिर चल क्या रहा है हिमाचल में, बताएंगे आपको। चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
क्या कुछ चल रहा है HimachalPradesh की Congress की सरकार में?
देखिए, हिमाचल में Congress की सरकार बचने वाली नहीं है, ये राहुल गांधी भी जानते हैं, सोनिया गांधी भी जानती है और सुक्खू भी जानते हैं। इसलिए ये लोग समय ले रहे हैं। और यहां दिल्ली में बैठे हुए सोनिया गांधी और राहुल गांधी जो अभी अपने सो कॉल्ड अन्याय यात्रा पर निकले हैं, इन लोगों को लगता है कि अगर इसमें इन्वॉल्व हुए और उसके बावजूद सरकार नहीं बची तो भारी बेइज्जती हो जाएगी। इसलिए कम बेइज्जत होकर भारतीय जनता पार्टी के ऊपर आरोप लगाते रहो कि देखो हमारी सरकार कैसे तोड़ दिया। क्योंकि हिमाचल के संकट की शुरुआत तो राज्यसभा चुनाव से हुआ और राज्यसभा चुनाव के लिए वहां पर Abhishek Manu Singhvi का नाम नहीं आया था, नाम सबसे पहले आया सोनिया गांधी का। सोनिया गांधी, प्रियंका वाड्रा, ये दोनों तो ऐसे भी हिमाचल जाते रहते हैं, हिमाचल से पुराना नाता है, एक बंगला भी बना रखा है, तो इसलिए सोनिया गांधी का नाम आया था कि आप यहां से राज्यसभा का चुनाव लड़ लो, थोड़ा बाहरी कैंडिडेट अगर कोई दूसरा होगा तो विवाद पैदा होगा।
जी।
और सुक्खू को भी कहा गया था, देखो तुम्हारे विधायक है जो ठीक से आपके ऊपर भरोसा नहीं कर रहे हैं, कभी भी साथ छोड़ सकते हैं। ये सब इनपुट Congress के पास था, लेकिन अब तक कुछ नहीं हुआ। सोनिया गांधी ने अपने सोर्सेस का इस्तेमाल किया, राजीव शुक्ला कुछ विधायकों से मिले जिन लोगों पर भरोसा नहीं था कि ये धोखा दे सकते हैं, पहले उन लोगों ने कंप्लेन किया था। उसके बाद रणदीप सुरजेवाला को भेजा गया कि आप अपने दो चार विधायक जो नाराज है उसमें से दो विधायक ऐसे हैं जिससे आपकी अच्छी ट्यूनिंग है, तो आप वहां जाकर उन लोगों से बात कीजिए। रणदीप सुरजेवाला भी बात करने के लिए पहुंचे, उनसे भी बातचीत हुई। फिर बघेल को भेजा गया। फिर उसके बाद बातचीत के लिए अभिषेक मनु सिंघवी खुद भी गए राज्यसभा चुनाव में जब इनका नॉमिनेशन हुआ तो उन लोगों ने बड़े प्रलोभन भी दिए। अभिषेक मनु सिंघवी ने प्रलोभन दिया कि अभी राज्यसभा चुनाव तक आप लोग शांत रहो, उसके बाद आप लोगों के लिए चेयरमैन, जो बोर्ड का चेयरमैन होगा या फिर मंत्री पद के लिए हम बातचीत करेंगे सीएम सुक्खू से। लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। ये सोनिया गांधी को पहले से वहां पर पता था कि वहां विधायक साथ नहीं देने वाले हैं, इसलिए उन्होंने एक और दूसरा क्षेत्र चुना जहां पर से आसानी से इनको जीत मिल सकती है। बड़ी बेइज्जती से कांग्रेस बच गई। अगर सोनिया गांधी वहां से चुनाव लड़ती और यही हश्र हो जाता तो फिर ये मुंह दिखाने के लायक नहीं रहती। वो राजस्थान चली गई, अभिषेक मनु सिंघवी को फंसा दिया वहां। अब क्या चल रहा है कि वहां केंद्रीय जो ऑब्जर्वर गए, इन लोगों ने तो यहां आके रिपोर्ट दे दी कि अभी कुछ दिन तक कोई टेंशन नहीं है, लेकिन सुक्खू चैन से हैं। सुखविंदर सिंह सुक्खू ने आज कैबिनेट की बैठक बुलाई, विधायकों की अलग बैठक हो रही है। विक्रमादित्य सिंह, जिनको सुक्खू ने भेजा था कि आप जाके बातचीत करो उन छह विधायकों से, वहां पर जब गए विक्रमादित्य सिंह तो विधायकों ने सीधे तौर पर कहा कि जिसके इशारे पर आप आए हो उनसे पहले पूछो कि तमीज है उसके अंदर, क्योंकि उससे पहले उन लोगों को सुक्खू खुद ही बोल रहे हैं कि ये लोग तो नाग निकले, सांप निकला, डस लिया, तो ऐसे व्यक्ति के साथ फिर से हम कैसे साथ में आए जो कि हमें नाग कह रहा है।
जी जी।
विक्रमादित्य सिंह ने वहां पर लिपापोती की, बोला नहीं हम उस बात के लिए आपसे क्षमा मांगते हैं, लेकिन फिर भी अभी हमारा भी काम ऐसा नहीं है कि तुम उनके साथ आ जाओ।
जी।
ये बड़ा डूबियस स्थिति है, क्योंकि जब विक्रमादित्य सिंह ने उन लोगों से मुलाकात की, फिर सुक्खू के पास गए, दोनों के मेल मिलाप हुआ, वो मनाने से अपने आप को रोक नहीं सके, किसी भी तरीके से मैनेज किया, और उसके बाद क्या हुआ, वो अचानक से फिर गायब हो गए, वो दिल्ली आ गए हैं।
जी।
विक्रमादित्य सिंह अभी हिमाचल में नहीं है, वो दिल्ली आ गए। दिल्ली आने के बाद अब सुक्खू की परेशानी और बढ़ गई कि दिल्ली आने का मतलब है कि सोनिया गांधी से मुलाकात तो नहीं होगी, और कांग्रेस के जो बड़े नेता हो सकते हैं, सोनिया गांधी या राहुल गांधी या प्रियंका वाड्रा के अलावा, वो तो यहां पर आ ही चुके थे।
जी, जी।
ये खड़गे में और बघेल में कोई अंतर है नहीं। मल्लिकार्जुन खड़गे को राष्ट्रीय अध्यक्ष भले ही बनाया गया हो, लेकिन उनकी भी औकात वही है कांग्रेस में जो बघेल की है, जो अशोक गहलोत की है, जो दूसरे नेताओं की है।
हम्म।
सब कांग्रेस में सोनिया, राहुल, प्रियंका के लिए एक ही कैटेगरी के हैं, बड़ा छोटा नहीं, बड़ा छोटा सिर्फ पद है आपका, औकात उतनी ही है।
जी।
तो इसलिए वहां विक्रमादित्य सिंह यहां आए मुलाकात करने के लिए, और वो बात क्या कर रहे हैं, मुलाकात हम चूंकि PWD minister है, अब PWD minister कंस्ट्रक्शन का काम देखता है, अब उनके लिए रोड हाईवे बनाना और उन जगहों पर काम करना, यानी कि डेवलपमेंट के काम के लिए नितिन गडकरी से मुलाकात कर रहे हैं।
हम्म। जी जी जी।
नितिन गडकरी भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं, वो मंत्री बाद में है, भारतीय जनता पार्टी के नेता पहले हैं। और कोई भी डायरेक्ट विक्रमादित्य सिंह ही क्यों ना हो, अमित शाह से, जेपी नड्डा से जाके मुलाकात नहीं करेंगे। वो एक तरीका होता है कि हम मंत्री अपने मंत्रालय के केंद्रीय मंत्री से बात करें, वहां पर जाकर हम अपना ऑफर रखें। भारतीय जनता पार्टी जब तक आश्वस्त न हो जाए, जब तक अमित शाह को यह आश्वासन न मिल जाए कि HimachalPradesh के अंदर आपके पास 14-15 विधायक हैं, उन 6 विधायकों के अलावा आपसे हम नेगोशिएट तभी कर सकते हैं जबकि वो विधायक हमारे साथ आए, सरकार हम बना लें। ये ऐसा ना हो कि राजस्थान की तरह ये जो सचिन पायलट थे बागी बन गए 18 विधायकों को लेकर, भारतीय जनता पार्टी ने थोड़ी सहायता की, हरियाणा में उनको ठिकाना दिया, गजेंद्र सिंह शेखावत हंगामा करने लगे, लेकिन हुआ क्या, क्योंकि उनके पास समर्थन ही नहीं था तो भारतीय जनता पार्टी ने पूरे तरीके से उनका सपोर्ट नहीं किया, ना पार्टी में लाया। तो इसलिए कोई एम्बेरेसिंग सिचुएशन नहीं होनी चाहिए कि हम परेशान हो जाएं और अभी चुनाव आने वाला है उससे पहले कांग्रेस का एक बड़ा आरोप लगे, तोड़ने की कोशिश बहुत किया लेकिन भारतीय जनता पार्टी फेल हो गई। ये फेलुअर का टीका नहीं लगाना है।
लेकिन यहाँ तो कोई ऑपरेशन लोटस की बात ही नहीं हो रही है। कल प्रतिभा सिंह ने मीडिया के सामने आई और वो तो जमकर पीएम मोदी की तारीफ कर रही है, कह रही है कि मोदी की सरकार में जितना विकास और काम हुआ है अब तो कांग्रेस पार्टी ने नहीं किया है। इस बयान को कैसे देखें आप?
देखिए, यही तो बात है कि प्रतिभा सिंह बयान देती है और अगले दिन उनके बेटे विक्रमादित्य सिंह दिल्ली आते हैं, नितिन गडकरी से मुलाकात होती है। वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं, वो ऑफर दे रहे हैं कि देखिए हमारे पास इतने लोग हैं। हमने पिछले दिनों 6 उन बागी विधायकों से बात की जिसकी सदस्यता खत्म हो चुकी है, अभी सुप्रीम कोर्ट में मसला चल रहा है। इन 6 के बाद हमारे पास कितने और विधायक हैं जिससे हम सरकार गिरा सकते हैं, क्योंकि अभी कांग्रेस के पास 34 विधायक हैं, बहुमत के लिए 31 विधायकों की जरूरत है। 3 इंडिपेंडेंट विधायक जो हैं वो राज्यसभा में भी भारतीय जनता पार्टी के साथ आए हैं, 25 विधायक भारतीय जनता पार्टी के हैं, यानी इंडिपेंडेंट के साथ वो 28 हो जाता है। भारतीय जनता पार्टी को चाहिए कितना?
जी।
विक्रमादित्य सिंह को अगर जोड़ लिया जाए तो उनके बाद अगर 3 विधायक और उनके साथ हों, 2 से 3 विधायक, तो ऐसे ही भारतीय जनता पार्टी के पास 32 विधायक हो जाएंगे, जो बहुमत के लिए काफी है।
तो क्या विक्रमादित्य सिंह दिल्ली में नितिन गडकरी के अलावा किसी और बड़े नेताओं से मुलाकात कर सकते हैं?
देखिए, नितिन गडकरी अपने आप में बड़े नेता हैं, मैसेज पहुंचाने के लिए डायरेक्ट तो बातचीत नहीं होगी, वो मैसेज पहुंचाया जाएगा, क्योंकि अचानक से अभी तो आपके पास बहाना है, यानी कि विक्रमादित्य सिंह के पास बहाना है इस बात के लिए कि एक मंत्री से मुलाकात करने जा रहे हैं।
जी।
वो केंद्रीय गृह मंत्री से मुलाकात नहीं कर सकते, उनके पास एडमिनिस्ट्रेशन वर्क नहीं है। वो PWD मिनिस्टर हैं, वो रोड हाईवे मिनिस्टर से मुलाकात कर सकते हैं। पीएम से कोई भी मुलाकात कर सकता है, लेकिन इतना आसान नहीं है किसी स्टेट के एक सामान्य मंत्रालय देखने वाले को पीएम से मुलाकात करना। लेकिन अगर आप डायरेक्ट किसी संगठन के नेता से, यानी जेपी नड्डा से मुलाकात करते हैं, या फिर बंसल से मुलाकात करते हैं, सुनील बंसल से मुलाकात करते हैं, या फिर बीएल संतोष से मुलाकात करते हैं, तो वो पूरी तरीके से संगठन के नेता हैं, वो पार्टी के लिए काम कर रहे हैं। इसका मतलब है कि र्यूमर शुरू हो जाएगा कि ये भारतीय जनता पार्टी के नेता से मुलाकात किए। तो पहले वो प्रोसेस चल रहा है, अभी प्रोसेस इस बात का है कि भारतीय जनता पार्टी देख रही है कि जब तक आश्वस्त न हो जाएं तब तक हम वहां अविश्वास प्रस्ताव नहीं लाएंगे, और इसी का इंतजार है, क्योंकि सुक्खू को तो अब लग गया है कि हमें इस्तीफा देना ही पड़ेगा। अगर Congress बहुमत में भी अभी रहती है, कुछ दिन सरकार चलाना भी है, तो राहुल गांधी, सोनिया गांधी ने पहले ही ये कह दिया है कि जैसे ही थोड़े बहुत संकट टले वैसे ही सुक्खू का इस्तीफा होगा, क्योंकि अभिषेक मनु सिंघवी सोनिया गांधी के भेजे हुए प्रत्याशी थे और अभिषेक मनु सिंघवी कोई छोटे मोटे व्यक्ति है नहीं, Congress के बड़े नेता हैं, बड़े वकील हैं, संकट मोचन माना जाता है ये सोनिया राहुल जैसे लोगों के लिए। इन लोगों को नेशनल हेराल्ड में बचाए रखे हैं, हर जगह पर बेल दिलवाते हैं। राहुल गांधी का जो सांसदी गई थी, दो साल की सजा हुई थी, अंतिम में तो अभिषेक मनु सिंघवी को ही आना पड़ा। जहां सारे हाई कोर्ट के वकील, गुजरात हाई कोर्ट के वकील सब थक गए, इन्होंने अपनी सेटिंग की। तो इसलिए ये तो होना ही है कि सुक्खू का इस्तीफा होगा। इसलिए सुक्खू निश्चिंत है कि ऐसे सरकार गिरे या फिर रहे, हमें तो जाना ही है। अब इससे बढ़िया है भारतीय जनता पार्टी अपनी स्थिति बनाए, विक्रमादित्य सिंह अपना ऑफर लें और उसके बाद एक बार सरकार गिरे, हम इस्तीफा देकर मुक्त हो जाएं, उसके बाद ना हो तो फिर भारतीय जनता पार्टी हम भी ज्वाइन कर लें। ये स्थितियां वहां पर चल रही हैं।
मतलब गेंद जो है वो बीजेपी के पाले में डाला जा रहा है।
बिल्कुल, धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए। तो HimachalPradesh में बड़ा सियासी उलटफेर देखने को मिल सकता है। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू को सीएम की कुर्सी गंवानी पड़ सकती है। Congress अध्यक्ष प्रतिभा सिंह का बयान भी पार्टी को नई टेंशन दे रहा है, क्योंकि लोकसभा चुनाव की तैयारियों के बीच प्रतिभा सिंह ने कहा कि बीजेपी का कामकाज हमसे बेहतर है। तो अब देखना होगा Congress की सरकार हिमाचल में कैसे बचती है। इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए CapitalTV. नमस्कार।